डियर फ्रेंड्स, आप सभी का हमारे चैनल Current Study पर स्वागत है। दोस्तों, दो तीन दिन से आपके जो एग्जाम से रिलेटेड अपडेट आ रही थी उसको मैं नहीं आपको बता पा रहा था। आज के ये अपडेट में मैं सारी चीज़ों को जो दो तीन से दिन हुई है, साथ में आपके mock test को लेकर जो समस्या आ रही है उसको इस वीडियो के माध्यम से मेंशन करना चाहूँगा। चूँकि आपके भी बहुत ज़्यादा इंस्टाग्राम में मैसेज थे स्टूडेंट के, मैंने उनको मैक्सिमम को रिप्लाई भी वहाँ पर दिया था जो स्टूडेंट वहाँ पर अपने अपने मैसेज वहाँ पर कर रहे थे। तो जो सुनिएगा, पहले मैं एक एक पॉइंट को बता देता हूँ mock test में क्या क्या दिक्कत हो रही है स्टूडेंट को। पहला तो आप सभी को पता है कि आप जब अपना अभी जो स्टूडेंट अपडेट देखते होंगे तो उसमें इस प्रकार का आपको एक एरर करके लिखती आता है। चूँकि आपका जो mock test था वो आपका 24, जो सेकंड और फोर्थ सेमेस्टर के हैं, 24, 25 और 26, और इसका टाइमिंग की अगर बात करें तो वहाँ पर इंस्टा पे जो स्टूडेंट पूछ रहे थे और जिनको मैंने रिप्लाई दिया, और साथ में अगर आप यहाँ पर समझना चाहें तो 24, 25, 26 जो यहाँ पर आपके mock test का है उसमें जो सामने मेंशन था उसमें मॉर्निंग में 10 से शाम 6 बजे तक है ना, तो इस प्रकार का टाइम है। लेकिन आपका जो यहाँ पर एग्जाम के समय जो टाइमिंग है वो आप सभी को पता है कि शाम 6 बजे से, ध्यान दीजिएगा, शाम 6 बजे से सुबह के 7 बजे तक आपको वहाँ पर टाइमिंग है। अगर एग्जाम के दौरान, अर्थात आपके लगभग कह सकते हैं कि फाइनली स्टूडेंट का एग्जाम खत्म हुआ, अब यहाँ पर जो सेकंड सेमेस्टर के स्टूडेंट हैं इनका एग्जाम जो शुरू होगा, तो ये आपका जो mock test है जो 24, 25, 26 निर्धारित है, 24 को तो नहीं हो पाया, उसी को लेकर यहाँ पर कहा गया कि आप सभी का mock test 25 अगस्त को निर्धारित किया गया है, जो कि शाम 6 बजे से आपका होगा। तो शाम 6 बजे से सुबह 7 बजे तक आप mock test दे सकेंगे। और एक बहुत ज़्यादा कमेंट ये रहता है कि सर हम mock test कितनी बार देंगे या कितनी बार देना चाहिए, ये चीज़ भाई आपका कमेंट है, तो एक एक का मैं रिप्लाई दूंगा, आप ध्यान सुनिएगा। और एक यूराइस आईडी जो होता है, देखिए बहुत से स्टूडेंट को पता है, कुछ स्टूडेंट को नहीं पता, इसलिए उन क्वेश्चन को दे, रिप्लाई देना पड़ जाता है, ठीक है। तो अब यूजर आईडी और पासवर्ड को लेकर बहुत ज़्यादा कंफ्यूजन रहती है। तो देखते हैं, मैंने पिछले वीडियो में भी आपको जो यूजर आईडी और पासवर्ड होता है उसको मैंने दिखाया था। अब जैसा आप देख सकते हैं पिछले वीडियो में भी मैंने ये चीज़ आपको मेंशन किया था, जब आप अपना यूराइस पोर्टल ओपन करेंगे तो टाइम टेबल पर क्लिक करेंगे तो वहाँ से आपको ये देखने को मिलेगा। बहुत से स्टूडेंट कमेंट है कि यूराइस पोर्टल भी नहीं ओपन हो रहा है, वहाँ पर एरर दिखा रहा है। तो सुनिएगा, तो यहाँ पर मान लीजिए आप जैसे ओपन करेंगे, जब आपका ये आपका यूराइस पोर्टल काम करने लगेगा तो जब ओपन होगा तो साइड में जो टाइम टेबल का इस साइड में आपको ऑप्शन दिखेगा टाइम टेबल का, उस पर आपको क्लिक करना है। जैसे ही टाइम टेबल पर, एग्जाम टाइम टेबल पर क्लिक करेंगे, साइड में इस प्रकार का इंटरफेस आपके सामने देखने को मिलेगा। यहाँ पर आपका देखिए ऊपर ही आपको जस्ट आपका नेम यहाँ पर लिखा रहेगा, ठीक है, प्राइवेसी के लिए छिपा दिया है, और फादर्स नेम रहेगा, और यहाँ पर सिविल इंजीनियरिंग जैसे स्टूडेंट फाइनल ईयर का था, ठीक है, सेकंड सिक्स सेमेस्टर का, उसी प्रकार अगर आप सेकंड और फोर्थ के होंगे तो आपका भी यहाँ पर दिखेगा, और जो ईयर के होंगे और जिस ब्रांच के होंगे यहाँ पर लिखा होगा। साथ में सबसे इंपॉर्टेंट बात है यूजर नेम का। तो दोस्त यूजर आईडी हो यूजर आईडी लिखा हो या यूजर नेम, बात एक ही है। और जो यूजर आईडी और यूजर नेम है वो आपके एग्जाम का एनरोलमेंट नंबर जो आपका है, जो आपका एनरोलमेंट नंबर है, जो आपका ई से ऐसे स्टार्ट हुआ है, एनरोलमेंट नंबर ही आपका यूजर नेम है। ओके, और जो पासवर्ड है वो आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा। पासवर्ड को और अपने यूजर आईडी अर्थात यूजर नेम जो यहाँ पर सामने दिखेगा उसको एक कॉपी में आप नोट कर लीजिए। बार बार यहाँ पर आपको कोई मतलब ओपन करने में दिक्कत आती है तो मान लीजिए नहीं मिलता तो आप कम से कम उसको नोट करके लिखे रहेंगे तो ज़्यादा बेटर होगा। साथ में हमने बताया कि नीचे आपको जस्ट यूआरएल का सामने लिंक दिया होगा, ऑनलाइन एग्जामिनेशन लिंक, ठीक है। और ये जो यहाँ पर समस्या है ये bteup के कह सकते हैं कि एग्जाम कराने में जो ये समस्या आ रही है या ओपन नहीं हो रहा, ये उनकी समस्या है, ठीक है। उनके यहाँ पर कह सकते हैं ये चीज़ें नहीं करा पा रहे हैं, अगर कोई दिक्कत हो रही है, ठीक है, तो ये उनकी दिक्कत है। चूँकि अगर यूराइस पोर्टल नहीं ओपन हो रहा तो उनकी समस्या है, इसमें क्या किया जा सकता है, ठीक है। तो यूआरएल यूआरएल के सामने जो लिंक है ये ऑनलाइन एग्जामिनेशन लिंक, इस पर जैसे ही क्लिक करेंगे तो सारे प्रोसेस आपको पता है। फिर आपको यही यूजर नेम और यही पासवर्ड आपको फिलअप करना है। बहुत से स्टूडेंट का ये कमेंट रहता है कि सर जो वहाँ पर यूराइस का जो यूजर आईडी पासवर्ड है उसको फिलअप करना है। दोस्त यूराइस जो आपका पोर्टल है उसको ओपन करने के लिए यूराइस का आईडी और पासवर्ड वहाँ पर फिलअप करके लॉगिन करेंगे तो ये आएंगे। इसमें जो आपका यूजर नेम और आपका जो पासवर्ड यहाँ पर देखने को मिलेगा, इसको आपको एग्जामिनेशन जब आप देंगे, ठीक है, अर्थात mock test पहले जब देंगे तो उसमें आपको फिलअप करके कंटिन्यू करके mock test देना है। क्वेश्चन ये है mock test कितनी बार देंगे, तो mock test एक सिंपली एक बार आपको mock test देना है और एक बार अनिवार्य है, एक बार आपको mock test देना ही है। क्योंकि आपका जो फोटो है, आप, आप फोटो जो है वो एक बार जब ले लेगा तभी समझ पाएगा कि आगे एग्जाम यही स्टूडेंट देगा, ठीक है। तो mock test आप नहीं देंगे, आप सोचेंगे ये mock test ही है, हम एग्जाम में डायरेक्ट बैठेंगे, तो आप भूल जाइए, आप एग्जाम में भी नहीं बैठ पाएंगे, इस चीज़ का आपको ध्यान रहे। तो mock test आप देंगे और mock test बिल्कुल सिंपल तरीका, मैंने इस पर वीडियो बनाया था, बहुत ज़्यादा उस पर प्यार मिला, लगभग उस पर अच्छे खासे आप सभी के सपोर्ट है, ठीक है। उस पर मतलब कह सकते हैं कि लगभग चालीस हज़ार के प्लस ही व्यू हो चुके हैं, तो आप वहां पर देख सकते हैं, ऐसे ही कुछ व्यू हैं। आप वहां पर बहुत से स्टूडेंट को उस चीज़ को देखा, मैंने बहुत सिंपल वे में उन चीज़ों को आपको बताया। तो यहाँ पर सिंपल यही है। और शाम छः बजे आपका आज की डेट में, आज की डेट में 25 तारीख आज है, आज शाम को आपका छः बजे के बाद यूराइस पोर्टल पर जब ओपन होगा तो वहाँ से यूजर आईडी और पासवर्ड आप देख पाएंगे। ओके, तो अपना यूजर आईडी पासवर्ड आप नोट कर लीजिएगा। और जहाँ एग्जाम की बात है, यहाँ से आप डायरेक्टली यूजर अपने यूराइस पोर्टल पर आकर इस प्रकार से ऑनलाइन एग्जामिनेशन लिंक पर क्लिक करके mock test दीजिएगा। जिस डेट को आपका एग्जाम है उस डेट को अपने इसी प्रोसेस में आना है। फिर जब इस पर क्लिक करेंगे तो आप जब अपना user ID password fill up करेंगे तो आप एग्जाम दे पाएंगे, ठीक है। ये सारी चीज़ें आपको धीरे धीरे आप एक पेपर देंगे तो सारी चीज़ें क्लियर हो जाएंगी, इसीलिए mock test कराया जा रहा है कि आप समझ पाएँ इस चीज़ को, ठीक है। तो घबराने की कोई जरूरत नहीं, आराम से हो जाएगा। अब सुनिए, अब दूसरी बात ये जो दोस्तों एक तेईस अगस्त को नोटिस भी जारी हुई थी जो कि आपके एग्जाम से रिलेटेड थी, तो उसमें वही चीज़ मेंशन था कि जो यूराइस पोर्टल आपका नहीं ओपन हो रहा है उसी को लेकर यहाँ पर कहा गया कि अगर आपका यूराइस पोर्टल नहीं हो रहा है तो ये डायरेक्ट लिंक से आप काम कर सकते हैं, अर्थात W W dot U P B T exam dot in Google पर सर्च करके यहाँ से भी आप लॉगिन कर सकते हैं, वहाँ से एग्जाम या mock test आप दे पाएंगे। तो यहाँ से तो डायरेक्ट आप एग्जाम था, mock test के लिए आपको यूराइस पोर्टल ओपन करके, ठीक है, mock test के लिए आपको यूराइस पोर्टल पर ओपन करना है और वहाँ से अपना यूजर आईडी और पासवर्ड को निकालना है। देखिए बहुत ज़्यादा बड़ी समस्या होगी, अर्थात किसी स्टूडेंट का यूराइस पोर्टल पर नहीं ओपन हो रहा है तो ये bteup की समस्या है, इसको वो हल करेगा, इसमें बहुत ज़्यादा आपको परेशान होने की जरूरत नहीं। अगर किसी एक दो स्टूडेंट के साथ ऐसे संख्या बहुत ज़्यादा में होती है, ठीक है, एक दो स्टूडेंट के साथ, तो बात बहुत ज़्यादा उसको गंभीरता से नहीं ली जाएगी, लेकिन किसी मैक्सिमम स्टूडेंट के साथ ये समस्या होगी, अर्थात बिल्कुल वर्क ही नहीं कर रहा है। जैसे कि आप सभी को पता है कि आपका जो mock test था, जो आपका mock test था वो 24, 25, 26 को निर्धारित था, लेकिन 24 को क्या हुआ कि आपका साइट नहीं काम किया, नहीं आप mock test दे पाए, तो इसीलिए शाम को अब 6 बजे, आज 25 तारीख को आज शाम 6 बजे से आप mock test दे पाएंगे। इसमें घबराने की कोई जरूरत नहीं है, जो सारी चीज़ें होंगी वो बिल्कुल सभी स्टूडेंट के साथ होंगी। ऐसा नहीं कि 10 स्टूडेंट एग्जाम दे पाएंगे और स्टूडेंट mock test नहीं होगा तो नहीं दे पाएंगे। तो बात इतनी सी है कि जो डेट निर्धारित है उसमें अगर सारा प्रोसेस काम कर रहा है, अर्थात यूराइस पोर्टल काम कर रहा है, आपका अपने यूजर आईडी पासवर्ड वहां से मिल रहा है, तो उस यूजर आईडी पासवर्ड को लेकर आपको एग्जाम पर समय से बैठना है, इस चीज़ का आपको ध्यान रहे। तो 25 तारीख को आज की डेट में अपना यूराइस पोर्टल पर ओपन करिएगा शाम छः बजे के बाद। अब ऐसा नहीं शाम छः बजे के बाद जस्ट आप थोड़ा इंतजार करिएगा, सुबह सात बजे तक आप लॉगिन करके आसानी से, मतलब शाम छः बजे से सुबह सात बजे तक आसानी से अपना यूजर आईडी और पासवर्ड आप चेक कर सकते हैं और इसको आप लॉगिन करेंगे और आसानी से आप mock test देंगे और mock test की तरह ही आपको एग्जाम देना है, ठीक है। घबराने की कोई जरूरत नहीं, सिंपल सा जैसे फाइनल ईयर के स्टूडेंट ने अपने सभी एग्जाम दिए, आप अपने सीनियर से थोड़ा पूछ भी सकते हैं, चीज़ों को बता सकते हैं, वो और अच्छे तरीके से आपको वो बता देंगे। क्योंकि फाइनली आप फेस टू फेस मिलेंगे या कॉल से भी उनसे बात आप करेंगे तो फाइनली आपको अच्छे से चीज़ों को बता देंगे कैसे मेरा एग्जाम हुआ, कैसी चीज़ें कर पाए हैं, ठीक है। और भी आपको जो समझ सकते हैं कि आपके जो और क्वेश्चन हो तो उनको भी आप उनसे पूछ लीजिए कि क्या वो सारी व्यवस्थाएँ हो पाई हैं या हुई हैं, ये चीज़ आप उनसे आसानी से पूछ सकते हैं, चूँकि उनको ज़्यादा इस चीज़ का एक्सपीरियंस है, चूँकि उन चीज़ों को उन्होंने एग्जाम दिया दे चुके हैं, ठीक है। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद है। कोई क्वेश्चन हो तो आप इंस्टा पे आप डायरेक्टली मैसेज कर सकते हैं, आपको रिप्लाई जरूर मिलेगा। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो पसंद है। आप पहली, पहली बार हैं चैनल पर तो चैनल को सब्सक्राइब करके टेलीग्राम पर जरूर ज्वाइन होइएगा, कोई अपडेट नोटिफिकेशन चीज़ें आएंगी तो तुरंत मिलेगी, ठीक है। धन्यवाद।